प्यारे बच्चों नमस्कार। आप सभी का आपके अपने चैनल में स्वागत है। आप सभी इस चैनल के सदस्य हैं, यानी आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो आप इस फैमिली के सदस्य हुए, तो आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। अब आज हम करेंगे बेटा दूसरा क्वेश्चन, दूसरा जो लेसन है आपका दुर्बुद्धि विनश्यति, यानी बुरी बुद्धि वाला नष्ट हो जाता है। इसकी हमने सरलार्थ कर लिए हैं और जो आपका पाठ था उसकी कहानी हमने पढ़ ली है। जिन बच्चों ने पिछली वीडियो नहीं देखी वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपने ये अभ्यास कार्य करना है। अभ्यास कार्य बिल्कुल आसान है बेटा, अगर आपने लेसन ध्यान से पढ़ा है तो आप बिल्कुल आसानी से आंसर दे पाओगे। तो मैं आपको जल्दी जल्दी स्पीड से और अच्छे से करवाऊंगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता रहता है तो आप मैसेज कर सकते हो। अब क्वेश्चन नंबर पहला समझे बेटा क्या है, एक पदेन उत्तरत, यानी एक शब्द में उत्तर देना है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, कुर्म किम नाम आसित। कुर्म यानी कछुए का, किम क्या, नाम आसित मतलब था, क्या कछुए का क्या नाम था, कम्बुग्रीव। दूसरा क्वेश्चन क्या है, सरस तीरे के आगच्छन, तालाब के किनारे कौन आए, तो कौन आए थे, धीवरा। अब तीसरा क्वेश्चन है, कूर्म केन मार्गेण अन्यत्र गंतुम इच्छति, कि, कि कछुआ किस मार्ग से दूसरी जगह जाने की इच्छा रखता था, तो क्या था वो, आकाश मार्गेण। तो आपने एक ही शब्द लिखना है, क्या है, आकाश मार्गेण। अब जो लास्ट है, लंब मानम कूर्मम दृष्टवा के आधावन, कि लटकते हुए कछुए को देखकर कौन दौड़े, तो क्या कौन दौड़े थे, गोपाल कहा, यानी गवाले, गांव वाले, ठीक है। अब तीसरा क्वेश्चन देखें बेटा, बिल्कुल आसान है ये भी। ये बताना है कि जो अथो अधोलिखित, अधो मतलब जो नीचे लिखे गए वाक्य है उन वो किसने किसके लिए कहे, किसको कहे, ये लिखना है, ठीक है। जैसे पहला वाक्य करके दिखा रखा है, यथा प्रातः यद उचितम तत्कर्तव्यम, कि सुबह जो उचित होगा, जो सही होगा वही करेंगे। तो ये हंसों ने कहा था, दोनों हंसों ने और कछुए को कहा था। अब आपने ये बताना है कि अहम भव भवद्याम सह आकाश मार्गेण गंतुम इच्छामि, कि मैं तुम दोनों के साथ आकाश मार्ग से जाने की इच्छा रखता हूँ। तो ये किसने कहा था, कूर्म ने कहा था ना, कूर्म यानी कछुए ने कहा था। किसको कहा था, हंसों को। अत्र क्या उपाय है, ये कि, इसका क्या उपाय है, ये किसने कहा था, हंसों ने कहा था कूर्म को। तो आपने कैसे लिखना है, यहाँ पे फिलअप पे लिख देना है। कैसे, ऐसे ही जैसे फर्स्ट आपको करके दिखा रखा है, ठीक है, कि मैं आकाश मार्ग से जाने की इच्छा रखता हूँ, कूर्म ने कहा था। ये कर्म लिख रखा है बेटा, ये गलत है, तो आपने ऊ की मात्रा लगा देनी है। तो आपने ऐसे लिखना है कूर्म, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ आपने ऊ की मात्रा और लगानी है, ठीक है, कह क्यों कूर्म, ठीक है, कूर्म।
कूर्म ने कहा था, किसको कहा था? हंसों को कहा था। अब अत्र क्या उपाय है, इसका क्या उपाय है, ये किसने कहा था? हंसों ने कहा था। हंसों, हंसों मतलब दो हंसों को ने कहा, किसको? कूर्मम कर प्रति। अहम उत्तर न दास्यामि, कि मैं उत्तर नहीं दूंगा, मैं नहीं बोलूंगा। किसने कहा था? कूर्म ने कहा था, यानी कछुए ने कहा था, दोनों हंसों को कहा था। यूयम भक्षम खादत, कि तुम राख खा लो। ये किसने कहा था? कछुए ने कहा था ना कि जब वो गवाले कह रहे थे कि हम कछुए को मारकर खा जाएंगे, तो उसको गुस्सा आया और वो क्या बोला कि तुम राख खा लो। तो कूर्म ने कहा था गोपाल कान प्रति, यानी गवालों के प्रति कहा था, गांव वालों के प्रति, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखें। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या है बेटा कि जो ये मंजूसात, मंजूसात मतलब जो ये आपको हिंट दिए हुए हैं, शब्द दिए हुए हैं, ये आपने वाक्य में प्रयोग, ये जो नीचे वाक्य दिए हैं इनमें प्रयोग करने हैं। जैसे अभिनंदती, भक्ष्याम, इच्छामि, वदंती, उड़यते, प्रतिवस्ति सम। तो आपने क्या लिखना है, देखो हंसो सह कुर्मो अपि, हंसों के साथ कछुआ भी क्या कर रहा है, उड़ रहा है, उड़ियते। तो फर्स्ट में क्या आ जाएगा, उड़ियते, ठीक है। तो ये आप लिख दोगे यहाँ पे उड़यते, ठीक है। यहाँ से देख के ही लिखना है आपने, ठीक है। आपने ये, ये शब्द आपने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, फर्स्ट में ये आ गया। अब दूसरा देखो, अहम किंचित अपि, मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा, तो क्या आ जाएगा इसमें, वदिष्यामि, दूसरे में आ गया। यह हित कामानाम सुहृदयानाम वाक्यम न, जो मतलब अपना हित चाहने वाले का, सुख चाहने वालों के वाक्य यानी वचनों को न अभिदंती, नहीं सुनते, ठीक है ना, नहीं मानते। एक है कुर्म अपि तत्रैव, एक कछुआ भी उनके साथ क्या करता था, रहता था। प्रतिवस्ति सम, तो ये घ का आंसर आ जाएगा प्रतिवस्ति सम। अहम आकाश मार्गेण अन्यत्र गंतुम इच्छामि, कि मैं तुम्हारे साथ आकाश मार्ग से ऊपर, मतलब आकाश मार्ग से दूसरी जगह जाना चाहता हूँ। वयम गृहं नीत्वा कुर्म भक्ष्यामि, कि हम घर लाकर कछुए को क्या कर देंगे, भक्ष्यामि यानी भक्ष कर लेंगे यानी खा लेंगे, ठीक है। तो ये आपका ग था और ये आपका लास्ट है च भाग, ठीक है। तो ये आपने ऐसे ऐसे फिल कर देने हैं। देखो जैसे ये फिल कर रखे हैं, फिल करके आप अंडरलाइन ज़रूर करोगे इनको, ताकि पता चले कि ये खाली स्थान आपने भरे हैं, ठीक है।
अब पांचवा क्वेश्चन समझे बेटा। पाँच पाँचवें क्वेश्चन में क्या करना है कि आपने पूरे वाक्य में आंसर देना है। पहले तो सिर्फ़ एक शब्द लिख दिया, उत्तर हो गया। अब आपने पूरा वाक्य बनाना है, ठीक है ना? आपको पता है ना, शब्दों को मिलाकर वाक्य बनता है, ठीक है? अब कच्छप कुत्र गंतुम इच्छति, कछुआ कहाँ जाना चाहता था? कच्छप हंसाभ्याम, दो हंसों के सह साथ आकाश मार्गेण, आकाश मार्ग से, आकाश के रास्ते से अन्यत्र दूसरी स्थाने जगह गंतुम जाने की इच्छति इच्छा रखता था, ठीक है ना? इच्छति यानी चाहता था। तो कच्छप क्या करता था? कच्छप हंसों के साथ आकाश मार्ग से अन्य जगह जाना चाहता था। कच्छप हंसाभ्याम सह आकाश मार्गेण अन्यत्र स्थाने गंतुम इच्छति। तो आपने ये ऐसे लिखना भी और याद भी करना है, ठीक है बेटा। अब ख देखें, ख में क्या है? कच्छप कम उपाय वदति, कछुए ने क्या उपाय बताया? कच्छप उपाय वदति, ठीक है, ये तो क्वेश्चन की लाइन है। आपने या, याद क्या करना है? युवाम तुम दोनों काष्ठ दंडम लकड़ी के टुकड़े में चंचुआ चोंच में धार्यति धारण करोगे यानी पकड़ोगे, तुम एक लकड़ी के डंडे को अपनी चोंच में पकड़ोगे। हम मैं काष्ठ दंड मध्य उस लकड़ी की छड़ी डंडी के मध्य यानी बीच में अवलंब्य लटक कर युवाभ्याम तुम दोनों के पक्ष बलेन पंखों के बल से यानी पंखों की ताकत से सुखेन सुखपूर्वक गमिष्यामि जाऊँगा, ठीक है। अहम काष्ठ दंड मध्य अवलंब्य युवाभ्याम पक्ष बलेन सुखेन गमिष्यामि यानी मैं तुम्हारे पंखों के बल से जो आप उसके कष्ट मध्य लटक कर तुम सुख से जाऊँगा। अब गए क्वेश्चन देखे, लंब मानम कुर्म दृष्टवा गोपाल कम किम अवदत्। अब गाँव वाले क्या बोले उसको लटका हुआ देखकर, तो ये ये तो क्वेश्चन वाली लाइन है, लंब मानम कुर्म दृष्टवा गोपाल का अवदत्। आपने ये याद करना है यहाँ से, ठीक है। इतना आप छोड़ भी सकते हो, जैसे ये भी छोड़ सकते हो, इसमें से ये छोड़ सकते हो, ठीक है बेटा। आप यहाँ से लिख दो, उन्होंने कहा था अहो महम आश्चर्यम, कि बहुत बड़ा आश्चर्य है, महा आश्चर्य है, ठीक है ना। तो महा आश्चर्यम बहुत आश्चर्य है। हंसाभ्याम दो हंसों के सह साथ कुर्मो अपि कछुआ भी उड़ियते उड़ रहा है। तो उन्होंने क्या कहा था कि वहाँ बहुत आश्चर्य है, दो हंसों के साथ कछुआ भी उड़ रहा है।
अब लास्ट क्वेश्चन देखें, कुर्म मित्रो वचनम विस्मृत्य किम अवदत्, कि कछुआ मित्रों के वचन को भूल कर क्या बोला। अब उसने उस दोनों दोनों ने हंसों ने कहा था ना कि तुम बोलोगे तो गिर कर मर जाओगे, तो उसने कहा था कि मैं पागल समझ रखा हूँ क्या, मैं नहीं बोलूँगा, कुछ भी नहीं बोलूँगा, चाहे लोग कुछ भी बोलते रहे। तो फिर भी वो भूल कर उसने क्या कहा, उसने क्या कहा, उसने कहा कूर्म मित्रो वचनम विस्मृत्य। ये तो क्वेश्चन में से ही लिया आपने, अवदत बोला, इतना तो आपका क्वेश्चन में से ही है, आपने सिर्फ याद करना है। भस्म खादत की राख खा लो, ठीक है, ये आपका इजी थे बेटा क्वेश्चन। आपका छठा देखें, छठा क्या है आपको, घटनाक्रम वाक्यानि लिखित, कि घटनाक्रम के अनुसार वाक्यों को लिखो। घटनाक्रम कैसे, जैसे आपने पहले पढ़ा कि वो कछुआ रहता था हंसों के साथ, फिर मछुआरे आए, मछुआरों के बाद फिर उन्होंने कहा कि मछली कछुओं को पकड़ेंगे, फिर उसको एक उपाय आया कि मुझे आकाश मार्ग से ले चलो, फिर वो बोले कि तुम गिर जाओगे, उसने कहा मैं कुछ नहीं बोलूँगा, और लास्ट में गोपालों ने बोला और वो बोला तो वो गिर कर मर गया। ठीक है, ये आपकी सीक्वेंस में स्टोरी चली है, ठीक है ना। आप ये नहीं कह सकते कि पहले वो गिर गया, उन्होंने खा लिया, फिर मछुआरे आए, फिर वो रहता था, ठीक है, ऐसे तो नहीं बोल सकते ना। तो ऐसे ये स्टोरी अलग अलग मतलब अलग, ये नीचे वाला जैसे ऊपर रख दिया, ये बीच में रख दिया, आपने सीक्वेंस में लगाना घटनाक्रम को, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान से समझे बेटा क्वेश्चन की मतलब लाइन की Hindi क्या है। अब लाइन की Hindi क्या है, कूर्म हंसो सहायता आकाश मार्गेण गच्छत, कछुआ आकाश मार्ग से गया, तो ये आकाश मार्ग से तो नहीं गया था शुरू में, ठीक है। क्वेश्चन देखें, गोपाल का कथित, गोपा ग्वालों ने कहा वयम पतिता कूर्म खा खादा में, कि हम गिरे हुए कछुओं को खा जाएँगे, ठीक है, तो ये भी शुरू में नहीं था। कूर्म हंसो च एकस्मिन सरसरे निवसति, तो सबसे पहले कौन सी लाइन आएगी, ये आएगी, क्योंकि कूर्म यानी कछुआ दो हंसों के साथ एकस्मिन एक सरी तालाब के तालाब के किनारे तालाब के किनारे यानी तालाब के किनारे रहता था, ठीक है। अब केंचित धीवरा तरस्त्रे आगच्छन्, अब क्या हुआ था कि एक एक बार मछुआरे आए, ठीक है। कूर्म अन्यत्र गंतुम इच्छति, कूर्म यानी कछुआ किसी और जगह जाना चाहता था, ठीक है। अब लंब मानव कूर्म दृष्टवा धावत, दौड़े, ऐसे थोड़े ना दौड़े थे, ठीक है। कूर्म आकाश आकाशात पतित गोपाल के मार्शित, ये आकाश मार्ग से गिरा हुआ कछुआ गो, ग्वालों द्वारा मार दिया जाता है। वयम च मत्स्य कुर्मादीन मारिष्यामः इति धीवरा अकथयन, कि हम कल, सवय मतलब कल, सवय यानी आने वाला कल, कल हम मछली और कछुओं को मारेंगे। इति ऐसा धीवरों यानी मछुआरों ने कहा, ठीक है, ऐसा मछुआरों ने कहा। तो सबसे पहले कौन सी लाइन आई थी आपकी? सबसे पहले आपकी लाइन आई थी कि वो एक कछुआ रहता था, फिर एक दिन वो मछुआरे आए, ठीक है, मछुआरे आए तो उन्होंने कहा कि हम कल मछली और उनको मारेंगे, ठीक है। फिर उसको दूसरी जगह जाने की इच्छा हुई, चौथी लाइन में ये आ जाएगा। फिर क्या हुआ, उन्होंने आकाश मार्ग से लेके गए फिर उसको। तो आपने कैसे लिखना है बेटा, आपने ऐसे लिखनी है कि फर्स्ट नंबर पे लाइन ये आएगी कि कुर्म यानी कछुआ हंसों के साथ रहता था, फिर धीवरा आए, कछ फिर उन्होंने कहा कि हम मछलियों को मार देंगे, ठीक है। चौथी लाइन की थी कछुआ किसी और जगह जाना चाहता था। फिर फिर क्या जो फर्स्ट लाइन दे रखी थी ना, ये आपकी पांचवी लाइन है कि कछुआ हंसों की सहायता से आकाश मार्ग से गया, फिर लटकते हुए कछुओं को गोपालों ने देखा, ठीक है, और गोपालों ने कहा कि हम मरे हुए कछु मतलब पतित यानी गिरे हुए कछुए को खादिशिया में खा जाएँगे। और फिर कुर्म आकाश पतित गोपाल के मारिशत, यानी गिरे हुए कछुए को फिर आकाश मार्ग से गिरे हुए कछुए को गोपालों ने मार दिया, ठीक है। तो ये आपकी, आपका अब लास्ट क्वेश्चन रहता है बेटा, ये घटनाक्रम के अनुसार आपने लगा लिया होगा, ठीक है, समझ में आ गई होगी। एक तरह से ये स्टोरी ही बनानी है, आगे पीछे लाइन चली जाती है, ठीक है, उनको आपने सीक्वेंस में लगाना होता है, ठीक है। अब इसमें भी आपको ऑप्शन दिए हुए हैं कि जलाशय होगा, कंचन वृद्ध दुखित कोटरे वृक्ष, ठीक है। तो ये आपने फिलअप में ऐसे भरने हैं। तो आपका टाइम ज़्यादा हो गया तो मैं आपको आंसर में इसे ही समझा देती हूँ कैसे आएगा ये। एकस्य वृक्षस्य शाखासु अनेक कागा वसन्ति स्म, कि एक वृक्ष की अनेक शाखाओं पर अनेक कौवे रहते थे, ठीक है। शाखाओं पर, शाखाएँ समझते हो ना, जैसे वृक्ष हो गया, इसकी अनेक टहनियाँ हो गई, ठीक है, इन टहनियों पर अनेक कौवे रहते थे, ठीक है। तस्य वृक्षस्य कोटरे, उस वृक्ष के कोटर में, ठीक है, एक कोटर में एक सर्प भी रहता था, एक सांप भी रहता था। कागानाम अनुपस्थित सर्प, कागानाम शिशून स्म। अब कौवों की अनुपस्थिति में जब कौवे अब्सेंट होते थे, ठीक है, अनुपस्थित रहते थे, प्रेजेंट नहीं होते थे, तब वो क्या करते थे, वो वो सांप है ना, उनके शिशु यानी बच्चों को खादति स्म, खाया करता था, कौवे के बच्चों को खाया करता था। कागा दुखिता आसन, अब कौवे दुखी हो गए, ठीक है। तेसु एक वृद्ध कागा उपाय अचिंत्यत, उनमें से एक वृद्ध यानी बूढ़े कौवे को उपाय सूझा। वृक्ष समीपे जलाशय आसीत्, वृक्ष के समीप जलाशय था यानी पानी का सरोवर था। तत्र एका राजकुमारी स्नातु जलाशयम आगच्छति। अब वहाँ पे एक राजकुमारी स्नान करने के लिए यानी नहाने के लिए जलाशय में आया करती थी। शिलायाम स्थित तस्य आभरणम आदाय एक काक वृक्षस्य उपरि अस्थापयत। कि एक एक ने क्या किया, उसका आभरण यानी एक आभूषण यानी उसका हार उठा लिया राजकुमारी का, और कौवा कहाँ बैठ गया, वृक्ष के ऊपर बैठ गया। राजसेविका, जो सेविका थी, जो सेवा करने वाली थी राजकुमारी की, काकम अनुसृतम यानी उनका पीछा किया, अनु मतलब पीछा करना, कौवे का पीछा किया। वृक्ष समीपे आगच्छन्, वो वृक्ष के समीप आ गए, ठीक है, जो राज रा, राजा की सेवक, राजकुमारी के सेवक थे। तत्र ते तम सर्पम अमारयन, और वहाँ पर उन्होंने उस सांप को मार दिया, ठीक है। एत ए, अतः एतो उक्तम उपायन सर्वं सिद्ध्यति, यानी ऐसा उचित ही कहा है कि उपाय हर चीज़ को सिद्ध कर देते हैं, ठीक है, हर चीज़ को उपाय सिद्ध कर देते हैं यानी सही कर देते हैं, ठीक है। तो ये बेटा अब आपका अभ्यास कार्य था, आपने साफ साफ अपनी नोटबुक में करना है, ठीक है, और वीडियो को लाइक भी करना है, ठीक है बेटा, धन्यवाद।